नमस्कार स्वागत है आपका विके नियूस में अभी तक आपने परमानू बम की कहानिया सुनी और पड़ी होंगी हो सकता है कि कोई छुटपुट बम धमाकों की वीडियो भी देखी हो पर कभी ये सोचा है कि अगर 18,000 किलो का बम फोड़ा जाए तो क्या होगा जहां ये बम फोड़ा जाएगा, वहां का नजारा कैसा होगा, कितनी तबहाई ये मचाएगा जाहिर है कि ये सब आपकी कल्पनाओं से भी परे नजाराता है तो चलिए आपको दिखाते हैं ये खतरनाक नजारा जिसे कैमरे में कैद कर लिया गया देखा आपने, जब ये महा बम फूटा, तो समंदर में भूचाला गया पानी आसमान से बात करने लगा, धरती डोल उठी ये बम अगर जमीन पर गिरा होता, तो शायद कई फिट गड़ा हो चुका होता आपको बता दे कि इस बम की टेस्टिंग अमेरिकी सेना ने की है दरसल चीन समंदर में अपनी ताकतों को बढ़ा रहा है और इसको चुनौती देने के लिए अमेरिका ने भी कमर कसली है गेराल्ड फोर्ड के पास बीच समंदर में किराये गया जिससे पानी के अंदर जूरदार धमाका हुआ और फुकाम पा गया अमेरिकी नौसेना ने इसे फुल शिप शॉक ट्राइल करार दिया है वही मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस धमाके से समंदर के अंदर रिक्टर पैमाने पर 3.9 की तीर्वता वाला फुकाम बा गया यूएस नेवी ने कर शुकरवार को ये परेक्शन फ्लोरीडा के डियोटोना 20 से 100 अमीर की दूरी पर किया है विशेशग्यों का कहना है कि इस तरह का परेक्शन अपने आप में और समाने घटना है ऐसा कहा जा रहा है कि अमेरिकी नौसेना ने बंकाई विशपोर्ट पानी के अंदर किया जब कि उनका एरक्राफ्ट केरियर पानी के सता के उपर था इस ट्राइल का मकसद ये था कि उन्हें ये पता चल सके कि जब बं हमला होगा तो ऐसे में एरक्राफ्ट केरियर कितना उसे जहिल पाएगा और युद के दौरान ये कितना परभाविश साबित होगा इस पल को कैमरे में कैद कर लिया गया और अब ये वीडियो वारिल हो रही है जहां इस बं विस्पोर्ट की चर्चा पूरी दुनिया में है तो वहीं अमेरिकी नौसेना का कहना है कि ये पूरी तरह से सुरक्षित विस्पोर्ट था उन्होंने बताया कि इस विस्पोर्ट के जरिये एरक्राफ्ट कैरियर के भविश्य की जंग की संभावना को परखा गया है अमेरिकी नौसेना ने कहा कि इस विस्पोर्ट का पर्यावरन पर असर नहीं पड़ेगा इस वीडियो से पर्यावरन का तो पता नहीं पर चीन को जरूर फर्क बढ़ा होगा चीन की बढ़ती समदुरी ताकत को देखते हुए कई देश अब एक चूट हो चुके हैं तो कैसी लगी आपको ये महा विस्पोटक वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं और तेश और दिने के तमाम बड़ी ख़वड़ों से जुड़े रहने के लिए बने रहे हैं विकीनियूस के साथ नमस्कार